हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपी स्कॉलरशिप 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, यहाँ पे हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें शेयर करेंगे जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे कि यहाँ पे एनपीसीआई वेरिफिकेशन है, इस बार जो है यूपी स्कॉलरशिप में एनपीसीआई वेरिफिकेशन इंक्लूड कर दिया गया है। तो कैसे आप लोग चेक कर पाएंगे कि हमारा एनपीसीआई है या फिर नहीं है। और यहाँ पे देखिए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे डिजी लॉकर को लेकर आ रही है कि डिजी लॉकर बहुत सारे बच्चे अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं, कर ले रहे हैं तो वेरीफाइड नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको Full Process बताया जाएगा कैसे आप लोग जो है अपना डिजी लॉकर पे अकाउंट बनाएंगे और कैसे आपको वेरीफाइड करना है। यहाँ पे आपको Full Process बताया जाएगा। चाहे आप किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे होंगे, चाहे आप फ्रेश होंगे, चाहे आप Renewal होंगे, सारे कैंडिडेट को ये काम कर लेना है। जरूरी नहीं कि आप जब स्कॉलरशिप का फॉर्म भरे तभी करना, ठीक है ना। आपको सबसे पहले स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने से पहले आपको ये वाला जो काम है डी एनपीसीआई वाला और डिजी लॉकर, ये पहले कर लेना है, वरना आपका जो फॉर्म है यहाँ पे फिल नहीं होगा। और यहाँ पे देखिए बात करने वाले हैं, आप किसी भी क्लास में स्टडी करते होंगे, चाहे फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, उन छात्रों की लास्ट डेट क्या है, ठीक है ना। यहाँ पे लास्ट डेट के बारे में डिस्कस करेंगे और लास्ट डेट किन छात्रों के लिए जल्द ही खत्म होने वाली है उसके बारे में भी यहाँ बताएंगे। और यहाँ पे जो साइट की समस्या, जो स्कॉलरशिप की साइट की समस्या इस बार बहुत ही खराब चल रही है और यहाँ पे कब तक जो स्कॉलरशिप का साइट है कब तक यहाँ पे मेंटेन कर दिया जाएगा और सारे कैंडिडेट अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर पाएंगे। यहाँ पे ए टू जेड जितनी भी जानकारी है आपके साथ शेयर की जाएगी। जो लोग भी नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप लोग जो है अपना डिजी लॉकर पे अकाउंट कैसे बनाएंगे, ठीक है ना। डिजी लॉकर पे अपना अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपने ब्राउजर से गूगल ओपन कर लेना है। आप लोग चाहे तो प्ले स्टोर है, ठीक है ना, प्ले स्टोर से भी डिजी लॉकर सर्च करके डिजी लॉकर एप्लीकेशन को यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, ओके। तो मैं यहाँ पे अपने ब्राउजर में गूगल ओपन कर लिया हूँ। मैं यहाँ पे डिजी लॉकर, ठीक है ना, डिजी लॉकर यहाँ पे सर्च कर दे रहा हूँ। सर्च करने के बाद देखिए एक ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे सबसे ऊपर आप लोग देख सकते हैं कि डिजी लॉकर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। देखिए इस वाले पे आपको जो है सिंपली क्लिक कर देना जो सबसे ऊपर आएगा, ओके। तो फ्रेंड, क्लिक करने के बाद देखिए एक ऐसा होम पेज ओपन होके आ जाएगा जो आप लोग डिजी लॉकर के ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप लोग विजिट कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको हम बताएंगे कैसे आप लोग जो अपना डिजी लॉकर का अकाउंट है क्रिएट करेंगे, कैसे आप लोग बनाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आप लोग के सामने दिख रहा होगा सिंग अप, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद एक होम पेज ओपन होके आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक ऐसा इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको जो आपका नेम है, ओके, तो यहाँ पे अपना फुल नेम आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे होना चाहिए। आप लोग जो है अपना यहाँ पे डेट, आप लोग का यहाँ पे मंथ और यहाँ पे आप लोग जो है अपना ईयर यानी कि अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद यहाँ पे आप लोग अपना जेंडर चूज करेंगे, मेल होंगे तो मेल, फीमेल होंगे तो फीमेल। और यहाँ पे आप लोग अकाउंट बनाने के लिए मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। तो एंटर करने के लिए यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आप लोग जो है अपना आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक्ड हो वही यहाँ पे मेंशन करें। आप कोई भी मोबाइल नंबर से अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग अपना रजिस्टर ईमेल आईडी यहाँ पे जो भी इस समय वैलिड हो, जो आप लोग चलाते हो, यहाँ पे एंटर कीजिएगा। और यहाँ पे छह डिजिट का सिक्योरिटी पिन, ठीक है, सिक्योरिटी पिन आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज कर सकते हैं। इतना करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे फ्रेंड आपके सामने सबमिट वाला ऑप्शन आएगा, तो सबमिट पे आप लोग को क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड जो आप लोग मोबाइल नंबर अपना दिए होंगे उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी आप लोग को यहाँ पे एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद एक आपके पास सबमिट वाला ऑप्शन आएगा, तो आप लोग यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने वेरीफाई आधार वाला एक ऑप्शन ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग जो अपना आधार नंबर है यहाँ पे एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपके सामने एक नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग को वहां पे नेक्स्ट कर देना है। तो फ्रेंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके आधार में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर छह डिजिट का ओटीपी आएगा। आप लोग इस वाले बॉक्स में ओटीपी अपना एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट वाला ऑप्शन है, तो आप लोग यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो फ्रेंड वेरीफाई करने के बाद एक ऐसा होम पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो अकाउंट है ये क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे आपका आधार नंबर शो होगा, ठीक है। तो ये आपका जो डिजी लॉकर है अकाउंट यहाँ पे बन गया होगा। अब आपको क्या करना है, जब स्कॉलरशिप का फॉर्म यहाँ पे यूपी स्कॉलरशिप का जब फॉर्म आप लोग का यहाँ पे फिल होगा तो आपका जो फॉर्म है ऑटोमेटिक यहाँ पे वेरीफाइड कर लिया जाएगा। वहां पे आपसे एक मोबाइल नंबर मांगा जाएगा जो आप लोगों ने अपना मोबाइल नंबर से अकाउंट क्रिएट किया होगा, वो अकाउंट नंबर आप लोग देंगे, एक ओटीपी आएगा, आपका फॉर्म जो है वेरीफाइड कर लिया जाएगा। ये सारे कैंडिडेट को यहाँ पे कर लेना। ये अकाउंट जैसे मैंने आपको बताया है वैसे आप लोग को अपना अकाउंट बना लेना है। ए टू जेड जितने भी कैंडिडेट होंगे, जो लोग अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म यहाँ पे फिल करने की सोच रहे होंगे, उन सभी कैंडिडेट को यहाँ पे सबसे पहले अपना डिजी लॉकर पे अकाउंट बनाना होगा। अगर आप लोग अपना अकाउंट नहीं बनाएंगे तो आपका फॉर्म जो है वेरीफाइड ही नहीं होगा और लास्ट सबमिट तक जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो आप लोग को हमने बता दिया है कैसे आप लोग जो है अपना डिजी लॉकर पे अकाउंट बनाएंगे, step by step full process आपको हमने बता दिया। अगर इसके अलावा कुछ भी आपके पास प्रॉब्लम आ रही है, कुछ भी दिक्कत है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, वहां पे आपको हम रिप्लाई करेंगे। ओके, अब फ्रेंड यहाँ पे हम बात करेंगे एनपीसीआई, ठीक है ना। एनपीसीआई भी आपको वेरीफाइड कराना है। अब एनपीसीआई वेरीफाइड कैसे होगा, अब इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको एनपीसीआई आपको टाइप कर लेना है, ठीक है ना। जब फ्रेंड आप लोग एनपीसीआई सर्च करेंगे तो आपके सामने सबसे ऊपर वाला एक ऑप्शन आ जाएगा national payment corporation of India, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड क्लिक करने के बाद देखिए एक ऐसा होम पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आया आ रहा होगा कंज्यूमर का, ठीक है। यहाँ आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कंज्यूमर का, तो आपको कंज्यूमर पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड जब आप लोग कंज्यूमर पे क्लिक करेंगे एक नीचे आपके पास एक ऑप्शन आएगा भारत आधार सीडिंग एनेबल, ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है अपना आधार नंबर एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे ऊपर जो आपके सामने कैप्चा दिखाई दे रहा होगा तो ये कैप्चा आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद जब आप लोग स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ गया होगा चेक स्टेटस, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया होगा चेक स्टेटस, तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आपको अपना ओटीपी एंटर करना है, जो आपके आधार से लिंक्ड रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पे एक ओटीपी भेजा गया होगा। ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करके यहाँ पे एक सबमिट वाला ऑप्शन है, तो सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैपिंग स्टेटस आप लोग के सामने है, यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है। अगर आपका मैपिंग स्टेटस यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है तो आपका जो है एनपीसीआई मतलब आसानी से हो जाएगा, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। और जिन भी कैंडिडेट पे यहाँ पे डीएक्टिव या फिर डिसेबल डीबीटी फॉर डिसेबल करके शो हो रहा होगा या फिर कुछ और शो हो रहा होगा एक्टिव के अलावे, तो यहाँ पे मान के चले कि आपके बैंक में कुछ प्रॉब्लम है। अगर यहाँ पे किसी का डीएक्टिवेट शो हो रहा है, ठीक है ना, डीएक्टिवेट शो हो रहा है, या फिर या फिर यहाँ पे डिसेबल, ठीक है, disable for DBT, disable for DBT show हो रहा है, या फिर इसके अलावे ये वाला ऑप्शन आप में आ रहा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं currently your Aadhaar number not linked with NPCI mapper, use any of the following option to seed the Aadhaar number. अगर ये वाला ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली बैंक में जाना है। आप जो भी बैंक है जहां पे आप लोगों ने खाता खुलवाया हुआ है वहां पे आपको विजिट करना है। विजिट करने के बाद वहां पे उनसे बोलना है कि हमको जो है एनपीसीआई मैप्ड करवाना है, एनपीसीआई लिंक्ड करवाना है, या फिर आधार कार्ड ई के वाई सी करवाना है, ठीक है। पूछेंगे किस लिए तो बोल दीजिएगा कि हमको डीबीटी करवाना है, ठीक है ना। डीबीटी, डीबीटी का मतलब जो स्कॉलरशिप का अमाउंट पैसा आने वाला है वो इस बार जो है डीबीटी के माध्यम से ही आने वाला है। तो आप लोग बैंक जाएंगे, उनसे बोलेंगे कि हमको एनपीसीआई मैपिंग कराना है। अगर वो लोग नहीं समझेंगे, अगर वो लोग बोलेंगे कि यहाँ पे नहीं हो पाएगा, तो उनसे बोलना, बोलिएगा कि आप लोग हमको जो है डीबीटी करवाना है, ठीक है, आधार डीबीटी करवाना है, कर दीजिए, तो वो लोग कर देंगे। तो यहाँ पे जब आपका डीएक्टिवेट शो हो रहा है या फिर डिसेबल फॉर डीबीटी शो हो रहा है या फिर डीएक्टिवेट शो हो रहा है, तो ये जितने भी कैंडिडेट का शो हो रहा है उनको बैंक जाके अपना आधार जो है बैंक में लिंक करा लेना है। अगर आप लोग ऐसा नहीं करेंगे तो UP Scholarship का फॉर्म भरते समय आपका एनपीसीआई जो है मैप्ड नहीं होगा, वहां पे डीएक्टिवेट दिखाएगा, प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा। ओके, तो फ्रेंड यहाँ पे हमने आपको एनपीसीआई के बारे में और डीजी आप दोनों प्रॉपरली जानकारी दे दी है। और आपको मैं बार बार यही कह रहा हूं, कोई भी कैंडिडेट ये मत सोचे कि स्कॉलरशिप का फॉर्म भरते समय ही ये हमकी जरूरत पड़ेगी, ये हमको जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी बात नहीं है, आप लोग जो है इसको फर्स्ट प्रायोरिटी इसी को दीजिए। आप लोग अपना पहले डिजी लॉकर अकाउंट बनाइए और उसके बाद एनपीसीआई स्टेटस चेक कीजिए। स्टेटस में अगर आपका डीएक्टिवेट या फिर एनपीसीआई जो है मैप्ड नहीं है तो आप अपने बैंक में जाके उसको सही करवाइए। ये आप लोग स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने से पहले ये काम को कर लेना है। और जब भी स्कॉलरशिप का साइट प्रॉपरली वर्क करने लगेगा तो आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कैसे आप लोग जो है स्टेप बाय स्टेप अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे होंगे। यहाँ पे Renewal और फ्रेश कैंडिडेट दोनों का फॉर्म अप्लाई करना बताया जाएगा, तो किसी भी छात्र को परेशान होने की जरूरत नहीं है। ओके, अब यहाँ पे फ्रेंड बच्चे जो है बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर लास्ट डेट क्या है, लास्ट डेट बताइए, हमारा फॉर्म अभी फिल नहीं हुआ है, तो लास्ट डेट भी आपको हम बता दे रहे हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे कक्षा 9 और 10 कैंडिडेट के लिए, चाहे आप फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, आपका जो है लास्ट डेट कब तक है इसके बारे में यहाँ पे बात कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक यहाँ पे समाज कल्याण विभाग का नोटिस है, नोटिस आप लोग देख सकते हैं। इसका लिंक जो है मैं टेलीग्राम पे मतलब यहाँ पे डाल दिया हूँ, तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो आप वह लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पे जा सकते हैं और वहाँ पे मैंने ये जो नोटिस है वहाँ पे हमने एंटर कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मेन बात करते हैं, यहाँ पे लास्ट डेट कब तक है। बच्चे बहुत ज्यादा परेशान हो रहे थे, उनका कहना है कि सर हमारा फॉर्म जो है फिल नहीं हो रहा है, हमारा लास्ट डेट कब तक है। ऊपर आप लोग पढ़ सकते हैं कक्षा नौ दस के छात्र छात्राओं के लिए। तो आपका जो फॉर्म है यहाँ पे 15 सितंबर से स्टार्ट हो चुका था और इसका जो लास्ट डेट रखा गया था समाज कल्याण विभाग के द्वारा 9 नवंबर रखा गया था। ओके, जितने भी 9-10 वाले कैंडिडेट हैं उनका लास्ट डेट 9 नवंबर रखा गया था और यहाँ पे उन डेट को एक्सटेंड करके यहाँ पे 8 दिसंबर 2023 कर दिया गया है। तो जितने भी 9-10 वाले कैंडिडेट हैं उनका लास्ट डेट 8 दिसंबर 2023 रखा गया है, चाहे फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, 8 दिसंबर तक आप लोग अपने फॉर्म को फिलअप करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करवा दीजिएगा। अब फ्रेंड मेरे पास यहाँ पे एक नोटिस है जो कक्षा 10, ठीक है, कक्षा 10 के अलावे यहाँ पे 11, 12 से ऊपर जितने भी कैंडिडेट हैं, यानी कि 9 और 10 छात्रों को छोड़ के जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे है, चाहे फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, उनके लिए ये जो है आ, नोटिस जारी किया गया है। जैसे आप लोग देख सकते हैं कि सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग, ये सभी कैंडिडेट के लिए है। ग्यारह बारह UG PG, B pharma, D pharma, M A, M S C, M com, B tech, B B T C, polytechnic, I T I, everything जितने भी कैंडिडेट है नौ दस को छोड़ के यहाँ पे सारे कैंडिडेट का ये जो है टाइम टेबल है। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके अगर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देखिए थर्ड नंबर आप लोग यहाँ पे देखिए, थर्ड नंबर में क्या कहा गया है कि देखिए ऊपर लिखा है कि छात्र स्तर से ऑनलाइन आवेदन, भुगतान आदि की प्रक्रिया। तो यहाँ पे आपका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है ये 22 सितंबर से स्टार्ट हो गया है, रजिस्ट्रेशन 22 सितंबर से स्टार्ट हो गया है और आपका जो लास्ट डेट रखा गया है 31 दिसंबर 2023 रखा गया है। यानी कि आप लोग जो है 31 दिसंबर 2023 तक अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करा दीजिएगा। तो बच्चे बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर लास्ट डेट कब तक है, मेरा फॉर्म फिल नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको हमने प्रॉपरली जानकारी दे दी है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे एक बार और मैं आपको बताने की कोशिश करूँ तो कक्षा नौ और दस वाले जो भी कैंडिडेट है उनकी लास्ट डेट जो है आठ दिसंबर रखी गई है, चाहे फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे। और इनको छोड़ के जितने भी कैंडिडेट बचते हैं ग्यारह बारह यूजी पीजी जितने भी कैंडिडेट हैं उनका लास्ट डेट जो है इकतीस दिसंबर तक रखा गया है। ओके, अब फ्रेंड यहाँ पे बात करेंगे जो साइट से रिलेटेड प्रॉब्लम है। बहुत सारे बच्चे हैं बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि साइट में प्रॉब्लम आ रही है। वो लोग उनका कहना है कि सर हम जो फॉर्म है अपना फिल नहीं कर पा रहे हैं, फॉर्म जो है फिलअप नहीं हो रहा है, क्या होगा इस बार जो है लास्ट डेट खत्म ना हो जाए। देखिए आपको हम बता दें यहाँ पे यूपी स्कॉलरशिप को जो साइट है यहाँ पे मेंटेनेंस होना स्टार्ट हो चुकी है। मैंने इसके पहले एक वीडियो आपको बनाया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो साइट है धीरे धीरे अपना जो काम है कर रही है। यहाँ पे हो सकता है कि वन वीक या फिर टू वीक के अंदर आपका जो फॉर्म है यहाँ पे भरना स्टार्ट हो जाए। और ये जो साइट वाली प्रॉब्लम आ रही है ये चाहे फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, सभी कैंडिडेटों में ये वाली प्रॉब्लम आ रही है। और नाइन्थ से लेके हायर एजुकेशन तक जितने भी कैंडिडेट है सब में ये प्रॉब्लम आ रही है। चाहे आपका प्रिंट नहीं निकल पा रहे हैं, चाहे आपका फॉर्म फिल नहीं हो रहा है, चाहे आपका ब्रांच नहीं फिलअप हो रहा है, चाहे आपका जो कोर्स है नहीं सिलेक्ट हो पा रहा है, चाहे आपका ईयर है ये सिलेक्ट नहीं हो पा रहा है, चाहे पहले से ऑटोमेटिक आप में ब्लू टिक दिखाई दे रहा है जबकि आपने फॉर्म को फिल नहीं किया। एवरीथिंग ए टू जेड जितने भी प्रॉब्लम आ रही है ये अभी साइट की वजह से प्रॉब्लम आ रही है और यहाँ पे धीरे धीरे ये अपडेट का जो काम है ये हो रहा है। तो आप मान के चलिए वन वीक या फिर टू वीक के अंदर आपका जो साइट है अपडेट हो जाएगा और आप लोग अपने फॉर्म को फिल कर पाएंगे। और इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा कैसे आप लोग जो है अपना फॉर्म फिल करेंगे बिना किसी गलती के, चाहे आप फ्रेश होंगे चाहे Renewal होंगे, आपको यहाँ पे फॉर्म भरना बता दिया जाएगा। तो आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, कोई भी छात्र परेशान ना हो। यहाँ पे जब भी साइट प्रॉपरली वर्क करने लगी आपके आपको जो है एक वीडियो बना के प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड I think आपको जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आपके पास कुछ डाउट हो, इसके अलावा कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, उसका रिप्लाई किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.